Hello everyone and I hope आप सब बढ़िया होंगे। तो गाइज आज हम बात करेंगे UPSC 2024 की स्ट्रेटजी के बारे में। लगभग लगभग एट मंथ्स अभी आपके पास हैं एंड अब यहाँ से आपको कैसे आगे बढ़ना है इस पे हम थोड़ा डिटेल में चर्चा करेंगे, ठीक है। तो मैं आपको बहुत सारे की पॉइंट्स यहाँ पे डिस्कस करूंगा जो कि आपकी प्रिपरेशन में आपको बहुत मदद करेंगे। और ये वीडियो स्पेशली उन लोगों के लिए है जो कि जस्ट अभी जिन्होंने प्रिपरेशन स्टार्ट करी है या जो जस्ट अभी सोच रहे हैं कि यार आठ महीने में क्या हम एग्जाम निकाल सकते हैं, तो अगर निकाल सकते हैं तो क्या प्लान होना चाहिए, क्या स्ट्रैटेजी होनी चाहिए। और एक और चीज़ देखो, मैं एडवांस में बोल दूंगा कि यार अगर आपने ऑलरेडी मेरी कोई प्रीवियस स्ट्रैटेजी देखी है या अगर आप कोई ऑलरेडी स्ट्रैटेजी फॉलो कर रहे हो तो आप देख सकते हो, इससे आपको कोई इंपॉर्टेंट पॉइंट अगर अच्छा लगे तो आप उसको अप्लाई कर लेना। स्ट्रैटेजी का मतलब ये नहीं होता कि जो मैं यहाँ पे बोल रहा हूँ आपने उसको you know word to word line to line hundred percent apply करना है। ये एक स्ट्रैटेजी है जिससे आपको एक गाइडेंस मिलेगी, आपको एक प्लान शेयर होगा, एक डायरेक्शन मिलेगी एंड आप इसको मॉडिफाई भी कर सकते हो, आप इसको फॉलो भी कर सकते हो और अपने जो आपके ऑलरेडी शेड्यूल है उसमें you know apply भी कर सकते हो, ठीक है। तो that is the point. तो चलिए सीधे स्टार्ट करते हैं। पहले एक और चीज़ मैं बोल दूंगा कि eight months is a big time. आठ महीने छोटे नहीं होते हैं यार। अगर आठ महीने छोटे होते तो शायद मैं वीडियो नहीं बना रहा होता। एट मंथ्स अपने में बहुत होता है। अगर आप अच्छा खासा एफर्ट डालोगे तो एट मंथ्स में अच्छा खासा चांस है और eight months can really change your life. अब वो आप पे डिपेंड करता है कि यार नेक्स्ट एट मंथ्स को आप कितने सीरियसली लेते हो, नेक्स्ट एट मंथ्स में आप कितना एफर्ट पुट इन करते हो और नेक्स्ट एट मंथ्स में आप कितना डिसिप्लिन रहते हो और कितना कंसिस्टेंट रहते हो, ये सब आप में है, ठीक है। मैं यहाँ पे आपके को पूरी कोशिश करिए कि सारी चीज़ों को मैं कवर करूँ, तो हम सारे एस्पेक्ट्स को यहाँ पे एक एक करके डिस्कस भी करेंगे और मैं आपको मंथली वाला प्लान भी शेयर करूँगा, ठीक है। तो प्लीज़ ध्यान से देखिएगा। आगे बढ़ने से बस पहले दो तीन चीज़ें, डिस्क्रिप्शन पर मैंने कुछ इंपॉर्टेंट लिंक्स शेयर करी हैं, जैसे हमारी वेबसाइट है, उसके बाद जैसे मेरा जो अदर चैनल्स हैं आप उनको भी विजिट कर सकते हो, वहाँ पर भी मैं कुछ इंपॉर्टेंट वीडियोस डालता हूँ जो कि ऑब्वियसली आपकी प्रिपरेशन में आपको मदद करेंगे। तो प्लीज़ बाकी चैनल्स को भी गो थ्रू कर लेना। चलिए सीधे पॉइंट में आते हैं विदाउट वेस्टिंग the time. चलिए ठीक है, ये है आपकी स्ट्रैटेजी। अब देखो जाहिर सी बात है यहाँ पर हम काफ़ी सारी चीज़ों को कवर करेंगे, ठीक है। जैसे कि एक सेकेंड, ठीक है ठीक है, तो यहाँ पर हम काफ़ी सारी चीज़ों को कवर करेंगे, जैसे कि जनरल स्टडीज़ के जो सब्जेक्ट्स हैं, तो आपको पता है बहुत सारे सब्जेक्ट्स होते हैं जीएस में, पॉलिटी है, इकोनॉमिक्स है, हिस्ट्री, ज्योग्राफी, और उसके बाद आपके कुछ मेंस के सब्जेक्ट्स आते हैं जो स्पेसिफिकली मेंस में पूछे जाते हैं, प्रीलिम्स में, उनके बारे में भी हम बात करेंगे। फिर आता है करंट अफेयर्स, जिसके बारे में काफ़ी सारे लोग परेशान रहते हैं, क्या सोर्सेज होने चाहिए, ऑप्शनल को कैसे टैकल करना है, ये सबसे बड़ा चैलेंज है क्योंकि भाई मेक और ब्रेक है आपकी प्रिपरेशन का, तो इसको भी अच्छे से कवर करना है। उसके बाद टेस्ट या फिर प्रैक्टिस जो आप बोल लीजिए, रिवीजन और आंसर राइटिंग, तो इनको कैसे आपने अपने एट मंथ्स के शेड्यूल में फिट इन करना है, तो इसके बारे में बात करूंगा and that will be helpful to you, ठीक है। चलिए अगेन आगे बढ़ते हैं।
अब यहाँ पे है देखो मंथली प्लान। मैंने यहाँ पे आपको मंथ बाय मंथ थोड़ा समझाना चाहूँगा दरअसल स्ट्रक्चरिंग क्या है मेरे पूरे प्लान की। देखो यार, ये प्लान चलेगा आपका, अभी मैं ये मान के चलूँगा कि एट मंथ्स है हमारे पास, ठीक है, यानी कि आप अक्टूबर से पढ़ाई स्टार्ट करोगे तो अक्टूबर टू मार्च, यानी कि जो सिक्स मंथ्स हैं, यहाँ पर मैंने अपना सिलेबस, हमने कोशिश करी कि हम अपने सिलेबस को कवर करेंगे जितना कवर कर सकते हैं। जो लास्ट के टू मंथ्स होंगे अप्रैल और मई, वो देखो इस हमने क्लियर कट रिवीजन के लिए रखा है, यानी प्रीलिम्स फोकस्ड। ये जो नेक्स्ट सिक्स मंथ्स होंगे यहाँ पे प्रीलिम्स और मेंस दोनों के आप इंटीग्रेटेड प्रिपरेशन करोगे, ठीक है। चलिए अब यहाँ पे बात आती है अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर, जैन, फेब, मार्च, आपके पास सिक्स मंथ्स है। मैंने बहुत सिंपल प्लान रखा है, कुछ कॉम्प्लिकेशंस नहीं रखी हैं। मैंने क्या किया है कि जो हमारे कोर सब्जेक्ट्स हैं, फोर हमारे कोर सब्जेक्ट्स हैं जो कि आपका स्ट्रॉन्ग फाउंडेशन क्रिएट करेंगे, मतलब बनाएंगे। तो एक आपका पॉलिटी है, इकोनॉमिक्स है, हिस्ट्री और ज्योग्राफी है। इसके बाद जो सेकेंडरी इंपॉर्टेंट सब्जेक्ट्स होते हैं जैसे कि साइंस एंड टेक और एनवायरनमेंट, ठीक है, और उसके बाद फिर मेंस के सब्जेक्ट्स आते हैं जिसमें कि एथिक्स सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है क्योंकि पूरा पेपर आपका 250 मार्क्स का एथिक्स पे ही आता है, ठीक है। तो मैंने क्या किया है और आपको करना क्या है, अभी मैं यहाँ पे सिर्फ जीएस की बात कर रहा हूँ तो इसको ध्यान से सुनिएगा। अक्टूबर में आप देखो, आप कोई भी सब्जेक्ट ले सकते हो, मैं जस्ट अपने अकॉर्डिंगली यहाँ पे सब्जेक्ट्स को पुट इन कर रहा हूँ। आप ऊपर नीचे, आप अक्टूबर में अगर हिस्ट्री पढ़ना चाहते हो, ज्योग्राफी पढ़ना चाहते हो, आपकी चॉइस है, लेकिन प्रेफर यही किया जाता है कि पहले पॉलिटी पढ़े, फिर इकोनॉमिक्स पढ़े, फिर हिस्ट्री, फिर ज्योग्राफी, और ये इसी प्लान के अकॉर्डिंगली भी मैं अपने बैच में चल रहा हूँ, ठीक है। Polity, economics, history and geography, ठीक है। अब यहाँ पे आइडिया ये है कि अब आप बोलोगे यार एक एक महीना क्यों दिया है? एक महीने इसलिए दिया है because ये वो सब्जेक्ट्स होते हैं जो प्रीलिम्स में भी आते हैं और मेंस में भी आते हैं। बस फर्क इतना होता है कि प्रीलिम्स में कुछ ऐसे टॉपिक्स होते हैं जो मेंस में नहीं आते हैं, कुछ ऐसे एक्स्ट्रा टॉपिक्स ऐड हो जाते हैं जो प्रीलिम्स में नहीं आते हैं। बस ये मेन चीज़ है जिसका आपको ध्यान रखना पड़ता है, ठीक है। तो इसीलिए एक महीना दिया जिससे कि आप इसको पूरा अच्छे से होलिस्टिकली कवर कर पाएँ, not just for prelims but for mains also. अगर हम पॉलिटी की बात करते हैं, पॉलिटी एंड कॉन्स्टिट्यूशन, तो अगर आप जैसे पर्टिकुलर फेमस बुक है जैसे लक्ष्मीकांत, तो अगर आप उसको कवर करते हो तो बहुत सारी चीज़ें हैं, कुछ ऐसे टॉपिक्स हैं जो मेंस के होते हैं, मतलब हमारे सिलेबस में वो कवर नहीं होते, तो उनको अलग से आपने पढ़ना पड़ेगा, उनको अलग से कवर करना पड़ेगा, ठीक है। रिसोर्सेज बुक लिस्ट पे मैं अलग से एक और सीरीज़ लाऊंगा, don't worry about it. तो वहाँ से आपका ये रिसोर्सेज और बुक लिस्ट वाली पूरी टेंशन कंप्लीट हो जाएगी, क्लियर हो जाएगी, ठीक है। वर्ड्स का थोड़ा सा आज हो रहा है, काफ़ी टाइम बाद में वीडियो बना रहा हूँ, ठीक है। So that is the point. तो ये हमारे कोर सब्जेक्ट्स के लिए है। अक्टूबर में आपने एक सब्जेक्ट पकड़ना है, उसको अच्छे से पढ़ना है, ठीक है। अब ये जो आपके पास सितंबर का जो महीना है, ये जो आपके पास कुछ दिन बचे हैं, तो आप इसमें अपने रिसोर्सेज को फाइनलाइज कर सकते हो, अपनी प्लानिंग कर सकते हो, शेड्यूल बना सकते हो, बहुत कुछ बहुत कुछ चीज़ें कर सकते हो आप, है ना। तो अब पॉलिटी के लिए आपने पूरा एक स्ट्रक्चर रेडी कर दिया कि भाई महीने भर का मेरा प्लान है एंड इतना मैं बेसिक बुक्स पढ़ूंगा, उसके बाद मैं एडवांस पे जंप करूंगा, ये मेंस के टॉपिक्स मैं यहाँ यहाँ से कवर करूंगा, और उसके बाद पॉलिटी को आपने टाइम देना है। एक महीना आपने अक्टूबर को दिया पॉलिटी, नवंबर को दिया इकोनॉमिक्स, दिसंबर को दिया हिस्ट्री, जैन को दिया ज्योग्राफी, चार कोर सब्जेक्ट्स, ठीक है।
साथ में देखो, अब आप बोलोगे साथ में कुछ और पढ़ना है, नीड नहीं है, क्योंकि मैं यहाँ पे बोल रहा हूँ polity means covering prelims plus mains, इस चीज़ को ध्यान रखिए, ठीक है। ये जो आपकी जो पढ़ाई है ये होगी प्री प्लस मेंस, तो एक महीना देखो बनता है, ठीक है। पॉलिटी से आठ नौ क्वेश्चन आ जाते हैं मेंस में बीस में से, इकोनॉमिक्स में भी आपके सात आठ क्वेश्चन आ जाते हैं मेंस में, हिस्ट्री से भी आपके लगभग सात आठ क्वेश्चन आ जाते हैं मेंस में, और ज्योग्राफी से भी सात आठ क्वेश्चन आ जाते हैं मेंस में। इसका मतलब क्या है भैया, ऑलमोस्ट फोर्टी फोर्टी फाइव परसेंट इन्हीं सब्जेक्ट्स का वेटेज है आपके मेंस में, ठीक है। तो I hope you got my point. Feb के महीने में हम क्या करेंगे, देखिए फेब के महीने में आपको क्या करना है, सॉरी आपको करना है एथिक्स, ठीक है। अब देखिए कुछ ऐसे सब्जेक्ट्स होते हैं जो कि प्रीलिम्स में नहीं आते, मेंस में आते हैं, जैसे सोशल इश्यूज हो गया, सोसाइटी वाला पार्ट जी एस वन का हो गया, ठीक है, वर्ल्ड हिस्ट्री वाला पार्ट जी एस वन का हो गया, जी एस टू से जैसे गवर्नेंस हो गया, सोशल जस्टिस हो गया, I R ज़्यादा फोकस्ड होता है, जी एस थ्री की बात करते हैं इंटरनल सिक्योरिटी, डिजास्टर मैनेजमेंट, ये सारी चीज़ें होती हैं जो आपकी प्रीलिम्स में नहीं आती हैं, लेकिन ये थोड़ा थोड़ा होता है, यानी कि इनका वेटेज बहुत कम होता है। लेकिन फोर्थ पेपर होता है जो जी एस आपका फोर होता है, वो एथिक्स होता है टू फिफ्टी मार्क्स का, और वो होता है बहुत इंपॉर्टेंट। तो बहुत से लोग क्या करते हैं, वो प्रीलिम्स के बाद के लिए छोड़ देते हैं, या छोटे मोटे सब्जेक्ट्स तो आप कवर कर सकते हो प्रीलिम्स के बाद में, लेकिन ये टू फिफ्टी मार्क्स का वाई टू कॉम्प्रोमाइज, और स्कोरिंग भी होता है, और इसको हम निगलेक्ट करते हैं। तो इसीलिए एक महीना फरवरी में आप इसको दो बढ़िया से और अच्छे से आपका कवर होगा। और साथ में मैं आपको एक बहुत बढ़िया टिप देता हूँ। टिप ये है कि आप इसके साथ में और दो तीन चीज़ें कर सकते हो। एथिक्स अगर आप पढ़ रहे हो तो साथ में आप दो तीन चीज़ें पढ़ सकते हो, जैसे कि जी एस वन से सोशल इश्यूज, जी एस टू से सोशल जस्टिस और जी एस थ्री से सोशल डेवलपमेंट। इंटीग्रेटेड अप्रोच आप फॉलो करोगे, ये तीनों चीज़ें बड़े अच्छे से कवर होंगी और फरवरी में आप एथिक्स पढ़ोगे, एंड that's it. एक और चीज़ आपने जो ध्यान में रखनी है वो ये कि जैसे आप अक्टूबर में आपने पॉलिटी पढ़ी, ठीक है, नवंबर में आपने पॉलिटी का रिवीजन करना है, या तो आप डेली बेसिस पे कर सकते हो, ये मैं आपको रिवीजन वाले एंड में बताऊंगा, अभी तो थोड़ा सा जस्ट एक मैं आपको मैक्रो आइडिया दे रहा हूँ। मार्च में क्या करना है, मार्च में इट इज़ वेरी सिंपल, आपने दो सब्जेक्ट लेने हैं, environment plus science and tech. बहुत सिंपल है। अगर आपके पास अच्छे रिसोर्सेज हैं, अच्छे का मतलब है टू द पॉइंट, सटीक, ज़्यादा कोई बल्कि कंटेंट नहीं है, सिलेबस रेलेवेंट है, टू द पॉइंट शॉर्ट, तो कह सकते हैं कि बीस दिन में एनवायरनमेंट और दस से पंद्रह दिन में आपका साइंस एंड टेक अच्छे से कवर हो जाएगा। एज सिंपल एज दैट. अगर आप रिसोर्सेज को ढूंढने पे लगे हो, ट्राई टेस्ट कर रहे हो कि यार इसका बढ़िया है कि उसका बढ़िया है, तब तो यार देखो एक महीना भी कम पड़ेगा। तो वो अब आप पे है कि आप कौन से रिसोर्सेज को फॉलो करते हो, जो आपका रिसोर्स प्रोवाइडर है या जहाँ से भी आप कोचिंग कर रहे हो, गाइडेंस ले रहे हो, उनका कंटेंट में आपको कितना ट्रस्ट है, उनके कंटेंट आप कितने अच्छे से पढ़ते हो, बाकी उस पर डिपेंड करता है, ठीक है। मार्च में आपने रखा है एनवायरनमेंट और साइंस एंड टेक, इसको जितना लेट रखो उतना बेटर रहता है। बेटर इसलिए बिकॉज थोड़ा सा डायनेमिक है, करंट ओरिएंटेड है, ज़्यादातर कंसेप्ट क्वेश्चंस आपके करंट से आएंगे, तो ज़्यादा जल्दी पढ़ के भी कोई फ़ायदा नहीं है, एग्जाम से जितना पहले पढ़ो उतना बेटर रहता है।
और ताज़ा ताज़ा भी रहता है, क्योंकि मोस्टली तो हमारा फोकस इन चार सब्जेक्ट पे रहता है ना। तो ये होगा आपका नेक्स्ट सिक्स मंथ्स का एक ब्रॉड प्लान, ठीक है। अब जरा आगे आते हैं। अब भैया हम आगे मैं कवर करूंगा, don't worry, थोड़ा पेशेंस रखो। Current affair, optional, C SAT, S A मैं सब कवर करूंगा आगे। अभी जस्ट थोड़ा सा एक चीज़ें मैं स्टेप बाय स्टेप आपको समझाना चाह रहा हूं ताकि आपके दिमाग में अच्छे से घुस जाए। जो मंथली प्लान होगा अप्रैल मई का, देखो अप्रैल मई का ऑब्वियसली यार एंड में भी मैं स्ट्रेटेजी लाऊंगा, वहां पर भी मैं आपको डिटेल में बनाऊंगा, बताऊंगा। तो अभी आपको चिंता नहीं करना है। जो आखिरी के दो महीने होते हैं ना, वो हमने रिजर्व रखे हैं फॉर रिविजन। क्लियर कट सी बात है, जो आखिरी के दो महीने होते हैं उसमें हमारा मेन फोकस होता है रिविजन। तो वहाँ पे मैं ये नहीं बोलूँगा कि देखो हमने ये सिलेबस कवर करना है या आपने ये चीज़ें कवर करनी है, कुछ नहीं है। वहाँ पे just you have to focus on revision. पहली चीज़, सबसे जो मेजर काम होता है वो होता है रिवीजन का। दूसरा होता है वहाँ पे हमने करनी होती है प्रैक्टिस, ठीक है। प्रैक्टिस बोले तो टेस्ट पेपर सॉल्विंग, ठीक है। टेस्ट पेपर्स को, पेपर्स को वहाँ पे सॉल्व करना होता है, थोड़े पीवाईक्यू के क्वेश्चन से प्रैक्टिस करनी होती है। और जो थर्ड हमने मेजर काम करना होता है वो होता है फोकस ऑन इंपॉर्टेंट टॉपिक्स। जो इंपॉर्टेंट टॉपिक्स है उन पे हमको ज़्यादा फोकस करना है। ये यहाँ पे किया जाता है। बहुत से लोग क्या करते हैं, स्टार्टिंग में इंपॉर्टेंट टॉपिक्स को पढ़ के जाते हैं, that's it. ऐसा आपने नहीं करना है, आपने इंपॉर्टेंट टॉपिक्स पे फोकस करना है, ठीक है, और उनको थोड़ा डीप में आपने you know revise करना है, that's it. तो एंड में हमारा ये एक you know approach होती है। जो हमारे वीक पॉइंट्स होते हैं हम उन पे भी थोड़ा काम करते हैं कि भाई ठीक है, एग्जाम में हमको दिक्कत ना आए। तो एक ये चीज़ होती है जो आखिरी के दो महीनों में की जाती है। तो अभी आ, उसके बारे में बहुत ज़्यादा डीप में नहीं जाऊंगा, क्योंकि उसका भी आखिरी के टू मंथ्स का भी प्लान होता है कि भाई दो तीन रिवीजन करने हैं, पर सब्जेक्ट को कितना देना है, फिर सेकंड रिवीजन में कितना देना है, वो सारी चीज़ें, ठीक है। चलिए अब हम बात करते हैं how to cover these. ये चीज़ें अब जो बच गई हैं अब इनको कैसे कवर करें। मंथली प्लान तो मैंने आपको बता दिया, ठीक है। तो अब कैसे हम you know इन चीज़ों को साथ में ऐड करें। देखो बहुत सिंपल सी बात है यार, देखो करंट अफेयर्स के लिए ना जो चीज़ें इंपॉर्टेंट होती हैं, ठीक है, तो मैं ज़्यादा रिसोर्सेज ऐड नहीं करूंगा, लेकिन एक होता है आपका न्यूज़पेपर, एक होता है पीआईबी, ठीक है, एक होता है मंथली मैगजीन, और मेंस पर्सपेक्टिव से योजना प्लस कुरुक्षेत्र। लग रहा होगा आपको बहुत ज़्यादा है, बहुत ज़्यादा नहीं है। ये मेंस पर्सपेक्टिव से होता है, तो आप इसकी समरी अगर आपको मिल जाए तो आपका काम चल जाएगा, ठीक है। बहुत सारे इंस्टीट्यूट्स हैं, ठीक है, जो इसकी समरी प्रोवाइड करते हैं। समरी पढ़ लो, जो की पॉइंट्स हैं those are sufficient, उससे काम चल जाएगा, ठीक है। पीआईबी और न्यूज़पेपर, अब ये डिपेंड करेगा कि आप कौन सी मंथली मैगजीन फॉलो कर रहे हो और वो मंथली मैगजीन आपको क्या प्रोवाइड कर रही है। बहुत सारी ऐसे मंथली मैगजीन्स होती हैं जो पीआईबी और न्यूज़पेपर का जो जो भी क्रक्स होता है उसको इंक्लूडेड रखती हैं अपनी मैगजीन्स में, तो आपको ज़्यादा यहाँ दिक्कत नहीं आएगी। न्यूज़पेपर मैं कहता हूँ देखो मिनिमम थर्टी मिनट से लेके फोर्टी फाइव मिनट्स एटलीस्ट आप अगर पढ़ोगे तो आपका ही फायदा होगा। ऐसा नहीं है कि न्यूज़पेपर नहीं पढ़ोगे तो सिलेक्शन नहीं होगा, सिलेक्शन तो तब भी होगा, लेकिन Again it will add value to your preparation, simple सी बात है। पीआईबी ऐसा कोई आपको खुद से करने की ज़रूरत नहीं है। आप अगेन जो अच्छा कोई इंस्टीट्यूट समरी प्रोवाइड कर रहा है, समरी आप पढ़ सकते हो खुद। यार इतनी सारी चीज़ें सर्च करके पढ़ोगे, it will waste your time. It is very simple. योजना कुरुक्षेत्र का कोई एक समरी पकड़ लो अच्छे से, काम चल जाएगा। 15-20 पन्नों की समरी होगी दोनों की मिला के। मंथली मैगजीन एक हैवी आपका करंट अफेयर रहेगा। तो कुल मिला के बात क्या है, जो हमारी मंथली मैगजीन है वो थोड़ा टाइम लेगी, क्योंकि अगर डेली बेसिस पे आप 30 मिनट्स न्यूज़पेपर को देते हो एंड जो समरी है 20 पेजेस है, इनको तो यार देखो एक एक पन्ना भी पढ़ोगे वैसे ही कंप्लीट हो जाएगा, बट अगर वीकली बेस पे पढ़ते हो काम चल जाएगा। तो मंथली मैगजीन आप थोड़ा सा डेली बेसिस पे 45 मिनट्स दे सकते हो। तो कह सकते हैं एक डेढ़ घंटा यानी 1 आवर 30 मिनट्स आपको डेली बेसिस पे चाहिए होंगे to cover the current affairs, जो कि ज़्यादा नहीं है। अप्रोच बहुत सिंपल होनी चाहिए, resources has to be crystal clear, ठीक है। तो ये आप डेली बेसिस पे इंक्लूड करोगे नो डाउट, ठीक है। तो उतना I don't think so कि ज़्यादा हेक्टिक होगा। यहाँ पे ऑप्शनल की मैं बात करता हूँ, देखो एक मैं जनरल आपको आइडिया दूँ तो ऑप्शनल को कवर करने के लिए लगभग 5-6 मंथ्स लगते हैं if you are studying it around 5-6 days per week. अगर आप हफ्ते में 5 दिन ऑप्शनल पढ़ते हो, 5 या 6 दिन, तो आपको कम से कम 4 महीने और मैक्स टू मैक्स 6-7 महीने लग सकते हैं, डिपेंडिंग कौन सा आपका ऑप्शनल है। अब मैं ये कहता हूँ कि देखो अभी आप चूंकि थोड़ा सा let start कर रहे हो अक्टूबर में, अभी अगर आप डेली बेसिस पे 3-4 घंटे ऑप्शनल पढ़ने लग गए तो जाहिर सी बात है कि ऑप्शनल तो शायद कवर हो जाएगा फेब मार्च तक, लेकिन जीएस में लटक जाओगे और जीएस लटकेगा तो प्रीलिम्स लटकेगा, साफ सीधी सी बात। ऑप्शनल को उतना ही टाइम देना है जिससे कि आप एक सेफ जोन पे रहें। और मेरा कहने का मतलब ये होता है कि आप max to max Feb end या मिड मार्च तक, बस इसके आगे ऑप्शनल को टच मत करना, जितना कवर कर सकते हो करो। और कितना देना है, देखो मेरी रिकमेंडेशन ये रहती है 5 डेज ऑप्शनल को पढ़िए मैक्सिमम बोल रहा हूँ, अभी तो आप 3-4 डेज से स्टार्ट कर सकते हो, मैक्सिमम 5 डेज पर वीक पढ़िए, ठीक है। जो उसके बाद सिक्स्थ डे होता है, इसमें आपने करना है रिवीजन, और सेवेंथ डे को दीजिए गैप, ठीक है। सिंपल सी बात है, क्योंकि भाई जीएस भी तो करना है और संडे को इतनी सारी एक्टिविटीज़ होती हैं, मैं बताऊंगा कौन-कौन सी एक्टिविटीज़ होती हैं। तो आपको एक सिस्टमेटिक प्लान बनाना पड़ेगा, एक शेड्यूल बनाना पड़ेगा, और जो मैं चीज़ें बता रहा हूँ इनको नोट डाउन करते रहिए और फिर उसके अकॉर्डिंगली एंड में आप शेड्यूल बनाना, क्योंकि जो सारी चीज़ें मैंने बोली हैं जब आप इसको एकदम इंटीग्रेट कर दोगे तो आपका एक शेड्यूल भी रेडी हो जाएगा, ठीक है। टेस्ट की बात करते हैं, ये है मैंडेटरी, ये दो चीज़ें हैं मैंडेटरी। जो इंसान टेस्ट और रिवीजन ज़्यादा लगाएगा, ज़्यादा करेगा, वो उतना ही you know exam को क्लियर करने के नज़दीक होगा। 90% लोग टेस्ट और रिवीजन नहीं करते हैं, इसलिए वो उनको दिक्कत आती है। तो आपको टेस्ट और रिवीजन पे फोकस ज़्यादा करना है। मैं यहाँ पे सिर्फ इतना सा बोलता हूँ, फुल लेंथ टेस्ट, एक एफ एल टी आप पर वीक लगाइए, ठीक है ना। हर हफ्ते एक एफएलटी लगाओ, that is it. जो आपने हफ्ते भर में पढ़ा है, बहुत सिंपल है यार, जो हफ्ते भर में आपने पढ़ा है उसी का फुल लेंथ टेस्ट लगाओ ना, first class, that's it. Coaching इतने सारे आपके पास टेस्ट अवेलेबल हैं, आपने जो मॉड्यूल सेट किया है, you, you know, topic wise chapter wise भी आपको टेस्ट मिल जाते हैं, तो रिसोर्सेज की कमी थोड़ी है आपके पास, ठीक है, हर चीज़ अवेलेबल है। ये डेली, ये वीकली बेसिस पे, डेली बेसिस पे कंपल्शन नहीं है। बहुत से लोग सोचते हैं मैं डेली बेस पे करूँगा, टाइम नहीं मिलेगा आपको। अगर मिलता है तो कर लीजिए, डेली बेस पे दस पंद्रह कर सकते हो अगर मिल रहा है टाइम। अदरवाइज अगर वीकली बेस पे भी एक बढ़िया सा टेस्ट आप लगाते हो, फुल लेंथ टेस्ट होना चाहिए हंड्रेड क्वेश्चंस का, ये नहीं कि हफ्ते हफ्ते में भी पच्चीस क्वेश्चन लगा रहे हो। और थोड़ा बहुत आपने पी वाई क्यू के क्वेश्चन प्रैक्टिस कर लिए, जो भी टॉपिक्स आपने पढ़े हैं, बहुत अच्छी आपकी प्रैक्टिस हो जाएगी। और ऑब्वियसली संडे संडे को हाफ डे या फुल डे आपको रिविजन के लिए रखना है, जो भी हफ्ते भर में आपने पढ़ा है, ठीक है। अभी यहाँ पे अब मैं रिवीजन की बात करता हूँ। अब यहाँ पे जो टेस्ट की बात आती है ना, अभी मैं ये तो मैंने प्रीलिम्स पर्सपेक्टिव से तो बोल दिया, मेंस पर्सपेक्टिव से अभी बोलना बाकी है, मैं अभी बोलता हूँ, ठीक है। मेंस का मैं बताऊंगा आपको, यानी आंसर राइटिंग। रिवीजन की मैं बात करता हूँ, देखो रिवीजन बहुत बहुत मैंडेटरी है यार, मैं लिटरली बोल रहा हूँ, लिटरली बोल रहा हूँ, ninety percent people, ninety percent revision नहीं करते हैं यार, नहीं करते हैं, मैं गारंटी के साथ बोल रहा हूँ। I have seen, I have seen, ठीक है। तो अगर आप रिवीजन नहीं कर रहे हो तो आप यार सिंपल सी बात है, आप आगे जा रहे हो, आगे जा रहे हो, आगे जा रहे हो और पीछे का पूरा भूल रहे हो, क्या फ़ायदा यार, समझ रहे हो। इतनी दिन रात की मेहनत आपने यहाँ पे करी और आप रिवीजन नहीं कर रहे हो तो सब भूल जाओगे भाई। तो आगे बढ़ के फ़ायदा क्या जब पीछे का कुछ याद ही नहीं है, समझ रहे हैं। रिवीजन का बहुत सिंपल सा प्लान है। प्लान सिंपल सा ये है कि देखिए मैं ये कहता हूँ, एक तो डेली बेसिस पे तो मैंडेटरी है, ठीक है, मैंडेटरी है, या अ, अगले दिन सो के उठने के बाद आप रिवाइज कर सकते हो, जो भी आपने दिन भर में पढ़ा है, शॉर्ट नोट्स रेडी करे हैं, की पॉइंटर्स आपने बनाए हैं, आप अगले दिन पढ़ाई से पहले या तो रिवाइज कर लो या रात को सोने से पहले रिवाइज कर लो। की पॉइंटर्स पे आपने फोकस करना होता है, ये थोड़ी कि आपने चार चैप्टर पढ़े तो चार चैप्टर को पूरा पढ़ना है। रिविजन का मतलब होता है just to you know recall key points, और की पॉइंटर से आपको पूरे you know concept clear हो जाएंगे। डेली वाला मैंडेटरी है, मैंडेटरी है। उसके बाद आता है वीकली, ठीक है। आपने जो भी मंडे टू फ्राइडे पढ़ा है या जो भी आपका एक डे होता है, किसी का मंडे ऑफ होता है, किसी का ट्यूसडे ऑफ होता है, अपना अपना जो भी दिन है आपका, उस दिन आपने कम से कम हाफ डे तो आपने रिवीजन करना है, हाफ डे मिनिमम, पूरा दिन भी कर सकते हो लेकिन हाफ डे, ठीक है। हाफ डे इसलिए बोल रहा हूँ because test भी आपने लगाना है तो दो तीन घंटे टेस्ट में लगेंगे, थोड़ा पी वाई क्यू की प्रैक्टिस कर ली, थोड़ा आंसर राइटिंग कर ली, तो तीन चार घंटे इन्हीं में लग जाएंगे, ठीक है। तो और चार पाँच घंटे आपने रिवाइज़ किया तो टाइम इसी में निकल जाएगा। ये मैंडेटरी है। और उसके बाद मैं एक और चीज़ बोलता हूँ मंथली बेसिस पे, यानी कि अगर जैसे कह सकते हैं म-, महीने के जो आखिरी के तीन दिन हैं, तो जो भी आपने महीने भर में पढ़ा है तो आखिरी के तीन दिन रिजर्व रखो उसको रिवाइज़ करने के लिए। ये ट्रिपल स्ट्रेटेजी है जो कि बहुत मदद करेगी। एक्टिव रिकॉल वाला भी एक मेथड होता है जो बहुत इंपॉर्टेंट होता है, बहुत बार इसको मैं बता भी चुका हूँ।
ये भी अगर आप अप्लाई करोगे तो आपको चीज़ें बहुत लंबे समय तक याद रहेगी, आप भूलोगे नहीं। यूपीएससी में ये तो होता है यार, हर कोई परेशान है भूलने से, याद ही नहीं रह रहा है, भूल रहे हैं, एग्जाम में क्वेश्चन सॉल्व नहीं हो रहे हैं क्योंकि कंफ्यूजन बहुत हो रही है, उन्नीस बीस का फ़र्क नज़र आ रहा है, तो रिवीजन नहीं हो रहा है ना। तो पढ़ने के बाद चीज़ों को ऑन द स्पॉट रिकॉल करने की कोशिश करें, ठीक है। अब बात करते हैं आंसर राइटिंग की। बहुत सिंपल है यार आंसर राइटिंग का, ठीक है। हम इसको अननेसेसरी कॉम्प्लिकेट करते हैं। अब जो कि अगर आप लोग खुद से प्रिपरेशन कर रहे हो तो थोड़े से कुछ आंसर राइटिंग के, देखो दो आंसर राइटिंग के दो पार्ट होते हैं। एक होता है आपका, मैं लिख देता हूँ, कंफ्यूज मत होना। आंसर राइटिंग के दो पार्ट होते हैं, ठीक है। एक होता है आपका स्किल्स, एक होता है नॉलेज। और जब दोनों में आपकी अच्छी खासी you know grip हो जाएगी, कमांड हो जाएगी, तब आप एक अच्छा आंसर लिख पाएंगे। ये तो लम, ये तो चल ही रहा है प्रोसेस, ये थोड़ा लॉन्ग प्रोसेस है, चल रहा है, ठीक है। नॉलेज आप गेन कर रहे हैं, लेकिन बहुत सारे लोग गलती करते हैं यहाँ पर, वो अपनी स्किल्स को इंप्रूव नहीं करते हैं। स्किल्स कब इंप्रूव होंगी आपकी, वो तरीका क्या होता है आंसर लिखने का, स्ट्रक्चरिंग कैसे करनी है, क्वेश्चन का कीवर्ड को हमने कैसे फिगर आउट करना है, कीवर्ड के डायमेंशंस कौन-कौन से क्वेश्चन में पूछे गए हैं। कुछ हिडन डायमेंशन होते हैं, कुछ ऐसे डायमेंशन होते हैं जो मेंशन नहीं होते लेकिन उनको भी हमको आंसर में लिखना होता है। ये सब चीज़ें कैसे आपको पता चलेंगी अगर आप सेल्फ स्टडी कर रहे हैं। अगर ठीक है, अगर कोचिंग वो सब है तो वो तो आपको उनकी रिस्पॉन्सिबिलिटी है बताना, लेकिन अगर खुद से आप कर रहे हैं तो खुद से आप क्या कर सकते हैं, जैसे टॉपर्स के आंसर शीट आप देख सकते हो, यूट्यूब पे कुछ लेक्चर्स हैं, वहाँ पे आपको हेल्प मिल जाएगी। मैंने भी आंसर राइटिंग पे एक वीडियो बना रखा है तो उससे भी आपको काफ़ी हेल्प मिल जाएगी। एंड उसके बाद पी वाई क्यू की बुक है, वो आप अपने पास रखो, उससे आपको थोड़ा मदद मिल जाएगी कि यार कैसे हमने स्ट्रक्चरिंग करनी है, कैसे आंसर राइटिंग करनी है, इस तरीके से, ठीक है। इसके लिए रेगुलर बेसिस पे आप इसको गो थ्रू करना। और अगेन स्टार्ट कैसे करना है, बहुत सिंपल है यार, बहुत सिंपल है। वीकली बेस पे जो आप पढ़ते हो उन्हीं क्वेश्चंस पे आंसर राइटिंग करो और वो क्वेश्चंस पिक करो जिनके आंसर्स आपके पास अवेलेबल हैं। पांच क्वेश्चन से स्टार्ट करो, कोई एक बारी में बीस बीस क्वेश्चन करने की जरूरत नहीं है। पांच क्वेश्चन से स्टार्ट करो, जो टॉपिक्स आपने पढ़े उन्हीं की पीवाईक्यू है तो देखो, उनको फिर प्रैक्टिस करो। पीवाईक्यू की सॉल्व बुक होनी चाहिए, देन आप अपने आंसर को पीवाईक्यू के क्वेश्चन, ये जो आंसर है सॉल्व, वहाँ से मैच कर सकते हो, इसने कैसे लिखा है, मैंने कैसे लिखा है। फिर टॉपर्स के आंसर शीट से आप थोड़ा और इंसाइट गेन कर सकते हो। तो खुद से एफर्ट डालना है यार, आंसर राइटिंग कोई उतना बड़ा चैलेंज थोड़ी है, लेकिन इतना कोई कर ही नहीं रहा, कर नहीं रहा है ना। हर कोई क्या कर रहा है, नॉलेज गेन किया, सीधे आंसर राइटिंग करने लग गए, आंसर लग नहीं रहा, फिर डिमोटिवेट हो रहा है, आंसर राइटिंग नहीं हो रही हमसे। अरे एफर्ट तो डालो थोड़ा सा। आंसर राइटिंग क्या होता है, क्वेश्चन पूछा गया है, क्वेश्चन की डिमांड आपने फुलफिल करनी है, एज सिंपल एज that. मैं आपसे क्वेश्चन पूछा, आपने मुझे आंसर करना है, सिंपल टू द पॉइंट, कुछ घुमा फिरा के नहीं बोलना है। यही तो है आंसर राइटिंग, समझ रहे हैं। तो ये चीज़ें आपने करनी है। करना क्या है, वीकली बेस पे फाइव क्वेश्चन रखो, बाद बाद में टेन क्वेश्चन रख देना, ठीक है। एंड उसके बाद आप जब थोड़ा सा आपके कोर सब्जेक्ट जब कंप्लीट हो जाएंगे तब आप फुल लेंथ यानी बीस बीस क्वेश्चन का टेस्ट लगा सकते हो। अभी भी लगा सकते हो, लेकिन टाइम की बात होती है, कितना आपके पास टाइम मिलता है, ठीक है। तो ये चीज़ आपने करनी है। तो कुल मिला के अगर मैं एक मोटा मोटा रूटीन की बात करूँ तो वही अगले स्लाइड में हम बात करते हैं, ठीक है।
एसए की बात है, थोड़ा सा मैं एसए का भी बता देता हूँ। एसए और सी सेट जो कि थोड़ा बहुत लोग परेशान रहते हैं। एसए देखो, एसए डिपेंड करेगा कि आपके जो कोर्स सब्जेक्ट्स हैं, आपका जो करंट अफेयर है, उसमें आपकी you know preparation कैसी है। मैं थोड़ा सा एक बार इसको हटा के बता देता हूँ आपको। या देखो, हम सोचते हैं एसए को अलग से प्रिपेयर करना है। खास बात यह है कि आपको एसए को अलग से प्रिपेयर नहीं करना। एसए की प्रिपरेशन आपकी डिपेंड करती है इन चीज़ों में, ठीक है। आपका जो कोर सब्जेक्ट्स हैं वो आपने कितने अच्छे से प्रिपेयर किए हैं, आपकी जो करंट अवेयरनेस है वो कितनी अच्छी है, और ऑब्वियसली आपने प्रैक्टिस कितनी करी है। और एक और आता है यहाँ पे एथिक्स, कितने अच्छे से आपने पढ़ा है। ये चार आप पढ़ोगे तो ऑटोमेटिकली आपका एस्से का जो कंटेंट है वो प्रिपेयर हो रहा है। बाकी स्ट्रक्चरिंग की बात आती है भैया, वो तो फिर वही है प्रैक्टिस और अपनी स्किल्स को थोड़ा इंप्रूव करना। एस्से के लिए मैं कहता हूँ दो एस्से हर हफ्ते लगाना स्टार्ट कर दो, that is it. Strategy same है, फ़र्क बस इतना सा है जो <clears throat> जो जीएस के क्वेश्चन होते हैं <clears throat> वो आपके थोड़े से शॉर्ट होते हैं, टू द पॉइंट होते हैं, <clears throat> और जो एसए के पेपर्स होते हैं वो एक्सप्रेसिव होते हैं, वो उन वहाँ पे आपको खोल खोल के आंसर करना पड़ता है, ठीक है। बस इतना सा फ़र्क होता है। और अगेन जो मैंने स्ट्रैटेजी आपको बताई थी कि भाई जीएस के आंसर्स के लिए जो स्ट्रेटेजी आप अप्लाई करोगे, सेम एसए के लिए करो, आपको खुद ब खुद चीज़ें समझ में आने लग जाएंगी। इसके लिए भी पीवाईक्यू की बुक होती है, बहुत हेल्पफुल होती है, वो आप रखिए अपने पास और वहाँ से आप स्ट्रक्चरिंग देख सकते हो, सीख सकते हो कैसा लिखा गया है। यार आप एनालाइज खुद करो, गारंटी के साथ बोल रहा हूँ, छः महीने में आपको ज़रूरत ही नहीं पड़ेगी किसी से आंसर राइटिंग पूछने की, समझ रहे हैं, दैट्स इट. तो हफ्ते में आप दो दो स्टार्ट कर सकते हो। कब? अभी मैं बोलूँगा इनिशियल एक दो महीने में आप थोड़ा जीएस में फोकस करना, ये नहीं कि इनिशियल एक हफ्ते में आपने सब चीज़ें ऐड कर दी। थोड़ा फोकस स्टार्टिंग में, देखो स्टार्टिंग में थोड़ा सा ना फोकस रखिएगा जीएस पे। अभी आप स्टार्ट कर रहे हो प्रिपरेशन तो अभी आप जीएस पे मेजर फोकस रखो। थोड़ा थोड़ा उसके बाद जब आप आगे बढ़ोगे तब आप थोड़ा सा करंट अफेयर पे जोर डाल देना। जैसे जैसे आप थोड़ा आगे बढ़ोगे तब आप अपने ऑप्शनल पे फोकस करना, मतलब ऑप्शनल को थोड़ा सा और ऐड कर देना अच्छे से। फिर जैसे जैसे आप बढ़ोगे तो फिर जैसे टेस्ट हो गया, ठीक है, आंसर राइटिंग हो गई, इन पे आप इनको थोड़ा ऐड कर देना, समझ रहे हैं। फिर जैसे जैसे थोड़ा सा आगे बढ़ोगे तब जैसे आपने एस्से ऐड कर दिया, तो इस तरीके से आप धीरे धीरे करके चीज़ों को बढ़ाना, ये नहीं कि एक ही एक ही दिन में और एक ही हफ्ते में ना सब चीज़ें ऐड कर दी तो डीमोटिवेट हो जाओगे, ठीक है। और सी सेट का आता है, देखो सी सेट वेरी करता है person to person. C SAT के लिए भी मैं सोच, सोचता हूँ वीकेंड्स में टू टू थ्री आवर्स अगर आप देते हो, ठीक है, वीकेंड्स में, तो दैट इज़ सफिशिएंट. रीडिंग आप दुनिया भर की कर रहे हो, ठीक है, तो आपको इंग्लिश में उतनी दिक्कत नहीं आनी चाहिए और नहीं आएगी। रीजनिंग पार्ट आसान होता है। क्वांट की बात करते हैं तो क्वांट में यार देखो आप जो इजी टॉपिक्स हैं, अगेन पीवाईक्यू को एनालाइज करने के बाद जो इजी टॉपिक्स हैं उनमें थोड़ा सा फोकस करो ना कि यार ये आठ दस टॉपिक्स थोड़े ईजी हैं, इनको मैं टारगेट करूँगा। और बाकी जो आपको लगता है बहुत टफ है, ये थोड़ा मैनेज नहीं हो रहा, जरूर थोड़ी आपको सारे टॉपिक्स या आ, सारा पोर्शन कवर करना है, जो आप कर सकते हो, डुएबल है, उस पर फोकस करो, सिंपल, ठीक है।
सी सेट पे अगेन मैंने ऑलरेडी एक वीडियो डाल रखी है, तो वहाँ पे आप उस वीडियो को देखना, क्योंकि उसमें मैंने पूरा बता रखा है सी सेट कैसे प्रिपेयर करना है, कैसे क्वेश्चन आते हैं, सिलेबस क्या है, बुक लिस्ट क्या है, रिसोर्सेज क्या है, क्वालिफाइंग मार्क्स कितने हैं, ईच एंड एवरीथिंग। तो यहाँ पे क्योंकि मैं डिटेल में नहीं जाऊँगा तो it will video बहुत लंबा हो जाएगा, है ना। लास्ट में कुछ गुरु मंत्र, प्लीज़ इसको ध्यान से सुन लो यार और लिख लो, फॉलो करोगे फायदे में रहोगे और एक महीने में आपको चेंज नजर आएगा। पहली चीज़ मैं बोलता हूँ, इंक्रीज योर स्टडी आवर्स। यार देखो सिंपल सी बात है, मैंने खुद एक्सपीरियंस किया है, बहुत सारे लोग ना चार घंटे तीन घंटे इस तरीके से टाइम दे रहे होते हैं, नहीं हो पाता है तीन चार घंटे में, थोड़ा टाइम बढ़ाना पड़ेगा। जैसे जैसे आप टाइम बढ़ाओगे आपका सिलेबस भी उतने जल्दी से कवर होगा और आपका जो टेंशन है वो भी कम होता जाएगा। सारा खेल आता है कि आप डेली बेसिस पे कितना इनपुट दे रहे हो। यार जितना इनपुट दोगे उतना ही ज़्यादा तो आउटपुट आएगा ना, सिंपल सी बात है। कंसिस्टेंसी यहाँ पे बहुत मैटर करती है, क्योंकि आप खुद सोचो दो चार दिन या एक हफ्ता अगर ऊपर नीचे हो गया तो कितना लॉस होगा। यहाँ पे प्लान कितना टिक टिका हमारा प्लान है, एक एक महीने में एक सब्जेक्ट देना है, और सोचो किसी के पंद्रह दिन ऊपर नीचे हो गए तो आगे का पूरा गेम बिगड़ गया ना। कंसिस्टेंसी ही तो मैटर करेगी, तो ये चीज़ आपको थोड़ा सा ध्यान में रखना है। और किसी का दस पंद्रह दिन ऊपर नीचे हो गया, फिर मिलेंगे हम अगली छः महीने की स्ट्रैटेजी में, तो वहाँ पे फिर टाइम कम होगा, चीज़ें ज़्यादा होंगी, प्रेशर ज़्यादा होगा, समझ रहे हैं। Don't compromise revision and practice. मैं हमेशा बोल चुका हूँ एग्जाम को निकालने के लिए सिर्फ तीन चीज़ें हैं, रिवीजन, प्रैक्टिस एंड कंसिस्टेंसी। ये तीन चीज़ों के साथ कॉम्प्रोमाइज़ मत करना, और मैं गारंटी के साथ बोल रहा हूँ जो इंसान इन तीन चीज़ों को ज़्यादा करता है उसी को सक्सेस मिलती है, सिंपल सी बात है, ठीक है। मिनिमाइज सोशल मीडिया यूसेज, शायद आप लोग नहीं मानोगे, ठीक है, क्योंकि मन तो करता ही है ना एंटरटेनमेंट के लिए, लेकिन trust me this is only playing with your mind. और अगर आप सच में आगे बढ़ना चाहते हो, ठीक है, तो दूसरों को देखना छोड़ दो, ठीक है, और खुद ऐसे काम करो कि लोग आपको देखें सोशल मीडिया पे, समझ रहे हैं। तो that is what I feel. तो सोशल मीडिया में टाइम कम कर दो। I am not saying, मैंने यहाँ पे ये नहीं बोला कि डिलीट कर दो यार, थोड़ा सा मुश्किल होता है, आई अंडरस्टैंड, लेकिन मिनिमाइज कर दो। मेरा ये मानना है कि टू आवर्स से ज़्यादा बिल्कुल मत दो। आप ऐसे तो बहुत होंगे जो जाहिर सी बात है एक घंटा भी नहीं देते होंगे, और बहुत से लोग हैं जो Instagram, ये वो, Twitter, व्हाट्सएप बहुत कम करते हैं, लेकिन बहुत सारे हैं जो चार चार घंटे से ज़्यादा देते हैं, स्क्रॉलिंग करते हैं, कभी इसका इंटर, मॉक इंटरव्यू देख लिया अपने आप को पैसिफाई करने के लिए कि यार मैं भी यूपीएससी प्रिपरेशन ही कर रहा हूँ, मॉक इंटरव्यू देख लेता हूँ और ये देख लेता हूँ, वो देख लेता हूँ। प्रेपर नहीं होता ऐसे यार, प्रिपरेशन होगी जो ऊपर बता रखे हैं सब्जेक्ट्स, उनको पढ़ना है, वीकली बेस पे जो प्लान दे रखा है उसको फॉलो करना है, तभी आपकी प्रिपरेशन होगी। माने यूट्यूब पे तो दुनिया भर के वीडियोज़ हैं, हज़ारों वीडियोज़ हैं, कितने देखोगे और कितना मोटिवेट हो जाओगे एक दिन में। इन दी एंड तो एग्जाम तभी निकलेगा ना जब सिलेबस आप कवर करोगे। तो थोड़ा सा मिनिमाइज कर दो जितना कर सकते हो, जो काम की चीज़ें उन पे ही फोकस करो, that's it. और लास्ट में आता है give time to yourself also. यार हम हम क्या करते हैं, ज़्यादा टाइम हम सोशल मीडिया में दे रहे हैं, अपने आप को नहीं दे रहे हैं। मैंडेटरी है प्लीज़ फिजिकल हेल्थ, पे फोकस करो, थोड़ी फिटनेस पे फोकस करो, ईट क्लीन, भाई अच्छा खाओ तभी आपका ब्रेन थोड़ा शार्प रहेगा, और थोड़ा सा मेडिटेशन ऐड कर दो और थोड़ी स्पिरिचुअल बुक्स को पढ़ना स्टार्ट कर दो। ये चार पांच चीज़ें ऐड कर दो और देखो लाइफ will change drastically, आपको ड्रास्टिक चेंज नजर आएंगे, ठीक है। और लास्ट में मैं बस इतना बोलूँगा, remember these eight months, these eight months can change your life, यानी कि these eight months have the potential to change your life. और हाँ, ये मेरी वेबसाइट है, लास्ट तक बहुत कम ही लोग आते हैं जो देखते हैं, तो मेरी वेबसाइट है, तो विजिट करिएगा, ध्यान में रखिएगा। अभी बहुत टाइम से बिजी था, अपडेट नहीं कर पाया, नया कंटेंट नहीं डाल पाया, लेकिन डालूंगा, इसमें बहुत चीज़ें ऐड करूंगा, ठीक है। और लास्ट तक अगर आपने देखा है तो thank you so much, and again heart दे दीजिएगा जिसने एंड तक देखा है, एंड बाकी that's all from today's session, ठीक है। Thank you so much and see you guys.